A news update sponsored by RS Academy, second floor, Rama Govind Palace, Sirmaur Chauraha, Rewa.
नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है Vindhya Times में। Madhya Pradesh सरकार ने कुछ दिन पहले प्रदेश के पुजारियों को मानदेय देने का ऐलान किया था, जिसका आदेश बीते दिनों सीएम शिवराज ने जारी कर दिया। अब इससे प्रदेश के पुजारी लाभान्वित होंगे और उन्हें हर महीने पाँच हजार रुपये मानदेय मिलेगा। इस बढ़े हुए मानदेय का इंतजार पुजारी पिछले तीन सालों से कर रहे थे। आदेश जारी होने के बाद पुजारियों को जो मानदेय मिलेगा वह एक मई से प्रभावशील रहेगा, यानी अगले महीने से पुजारियों को पाँच हजार रुपये मानदेय दिया जाएगा। लेकिन जिन पुजारियों के मंदिरों में दस एकड़ से ज़्यादा भूमि है, उन मंदिरों के पुजारियों को अलग से शासन द्वारा कोई मानदेय नहीं दिया जाएगा। मानदेय की दरों में संशोधन करते हुए राज्य शासन द्वारा प्रदेश के सभी शासन संधारित मंदिरों के पुजारियों, सेवादारों के मानदेय का भुगतान शर्तों के आधार पर बनाया गया है। आदेश में यह लिखा है कि जिन मंदिरों के पास कृषि भूमि नहीं है, उन मंदिरों के पुजारियों को पाँच हजार रुपये प्रति माह की दर से भुगतान होगा। जिन मंदिरों के पास पाँच एकड़ तक कृषि भूमि है, उन मंदिरों के पुजारियों को पच्चीस सौ रुपये हर महीने मिलेंगे। और जिन मंदिरों के पास पाँच एकड़ से दस एकड़ तक कृषि भूमि है, उन्हें मानदेय के रूप में दो हजार रुपये प्रतिमाह भुगतान किया जाएगा। लेकिन जिन मंदिरों के पास दस एकड़ से ज़्यादा भूमि है, उन्हें भुगतान नहीं होगा। आपको बता दें कि रीवा जिले में Madhya Pradesh शासन धार्मिक न्यास एवं धर्मस्व विभाग के अंतर्गत एक सौ चार मंदिर आते हैं और इतने ही पुजारी हैं। कुछ पुजारियों की मौत हो चुकी है तो उनके पुत्र सेवारत हैं, लेकिन अभी वे पंजीकृत नहीं हुए हैं। लेकिन जो पंजीकृत हैं उन्हें इस योजना का लाभ मिलेगा। पुजारियों का कहना है कि भगवान के भोग के लिए अलग से कोई राशि नहीं दी जाती है। इसी मानदेय में उन्हें अपना जीवन चलाने के साथ ही भगवान का भोग भी लेना पड़ता है और जो राशि मिलती है उससे खर्च चल पाना इस महंगाई में संभव नहीं है। ऐसे में Madhya Pradesh सरकार का फैसला प्रदेश के पुजारियों के लिए राहत भरा है।